bhagalpur की सबौर थाना क्षेत्र की लैलख ममलका गांव में फुलेश्वर मंडल की पीट पीट कर हत्या कर दी गई। मृतक युवक फुलेश्वर मंडल की मां का कहना है, देर शाम मृतक के ममेरा भाई रात में घर पर पहुंचा था और दोनों की तरफ फुलेश्वर की लाठी डंडे से जमकर पिटाई की गई, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। मां का कहना है कि जमीन को लेकर विवाद चल रहा था, जिसके कारण ही हत्या की घटना को अंजाम दिया गया है। वहीं घटना के बाद पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर सबको अपने कब्जे में ले लिया और मामले की जाँच में जुट गई। वहीं एफ एस एल की टीम को भी घटनास्थल पर बुलाया गया। आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है।
मार वही मारा है, वही पर डंडा डंडा से मारा है। दो आदमी मारा है बुग्गी बीरन ने।
क्यों मारा है?
कुछ नहीं, बिना गलती के मारा है सर।
बिना गलती का मारा है?
हाँ, बिना गलती के मारा है।
कब मारा है?
रात में आठ बजे रात में।
आठ बजे रात मारा है।
हाँ।
और आप आपके घर में कोई परिवार नहीं था?
नहीं, कोई परिवार नहीं था। यही छोटा वाला लड़का रहा और मैं रहे, ये सब तीन गो पुतहू रहा, तीन गो बच्चा रहा।
आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम है सुनीता देवी।
मृतक का क्या नाम है?
उसका नाम है फुलेश्वर मंडल।
मारने का कोई पुराना साजिश, दुश्मनी?
नहीं, को, कोई दुश्मनी नहीं सर।
जमीन जगह या कुछ घर और
बस यही जमीन का जगह है। क्या है कि कहता है हमको नहीं रहना है, तुमको भगाना है, नहीं तो मार देंगे।
और जमीन जगह का मामला से।
हाँ।
कौन कौन मारा है?
बुग्गी बीरन।
कौन लगता है वो?
bhagalpur के सैंडिस कंपाउंड में आयोजित कार्यक्रम में उन्नीस सौ बासठ शिक्षकों को औपबंधिक नियुक्ति पत्र दिया गया। इसमें पचास प्रतिशत महिलाएं भी है। बी पी एस सी ने दिसंबर में एक लाख बीस हजार पदों के लिए परीक्षा ली थी। मंच पर बुलाकर जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने शिक्षकों को नियुक्ति पत्र दिए। नियुक्ति पत्र वितरण समारोह के पलों को नए शिक्षक अपने मोबाइल में कैद करते नजर आए। दस बजे सुबह से ही सैंडिस कंपाउंड मैदान में लोग पहुंचने लगे थे। शिक्षकों को बैठने के लिए पंडाल बनाए गए थे, जिसमें सारे व्यवस्थाएं थी। साढ़े चार बजे कार्यक्रम की समाप्ति हुई। नवनियुक्त शिक्षक काफी खुश नजर आ रहे थे। कार्यक्रम के दौरान जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन, एस एस पी आनंद कुमार, जिला शिक्षा पदाधिकारी संजय कुमार के अलावा शिक्षा विभाग के दर्जनों पदाधिकारी मौजूद थे।
में लगभग दो हज़ार शिक्षकों ने आज योगदान दिया है, उनको नियुक्ति पत्र मिला है।
अपने अपने सेक्टर में रहेंगे, जिनके लिए जो निर्धारित सेक्टर है, यदि विलंब से आए हैं तो वो अपना लेके जाएंगे।
आ, सभी लोगों ने माननीय मुख्यमंत्री जी का एवं अन्य गण्यमान्य जो अतिथि है उनका संबोधन भी सुना है। आप देख रहे हैं कि सब लोगों में बहुत खुशी है इस बात की, और हम लोग भी उम्मीद कर रहे हैं कि नए शिक्षकों के आने से जो शैक्षणिक वातावरण है वो बहुत बेहतर होगा, बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिल पाएगी और उसके साथ साथ इतने सारे लोगों को, इतने परिवारों को रोजगार मिल रहा है, सरकारी नौकरी मिल रही है, जो अपने आप में अद्वितीय है। विगत कुछ दिनों में लगभग दो ढाई महीने में ही लगभग दो लाख शिक्षकों का नियुक्ति पत्र बटा है, जो अपने आप में जो है एक रिकॉर्ड है। और सभी टीचर्स से यही हम लोगों की अपेक्षा होगी कि सुदूर गांव में जहां भी उनकी पोस्टिंग हो वहां तन्मयता के साथ काम करें, लगन के साथ, और कर भी रहे हैं सब लोग। तो इससे जो है बच्चों का जो शैक्षणिक स्तर है वो भी बेहतर होगा और विद्यालय का जो शैक्षणिक माहौल है वो निश्चित रूप से।
बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरंत नहीं रोता है, रोने में देर हो जाता है। ऐसे में बच्चा क्षतिग्रस्त हो जाता है और उसके बचने की संभावना कम हो जाती है, और यदि बचा तो भविष्य में उसमें विकलांगता की समस्या आती है, जिसे सी पी कहते हैं, जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और ज़िंदगी भर बच्चा विकलांगता से जूझ सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थेरेपी का सहारा लिया जाता है। जन्म से ठीक छः घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थेरेपी दिया जाए तो उससे उसका सी पी की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार झारखंड में आपके शहर के स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में यह मशीन उपलब्ध है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में विलंब हो गया तो आप स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में जरूर संपर्क करें।
पत्रकार एवं फोटो जर्नलिस्ट सम्मान समारोह का आयोजन सह खिचड़ी भोज आज bhagalpur की कला केंद्र में पूर्वी बिहार फोटो जर्नलिस्ट क्लब एवं पूर्वी बिहार प्रेस क्लब bhagalpur के द्वारा आयोजित किया गया। कार्यक्रम के दौरान bhagalpur व bhagalpur के आसपास की कई क्षेत्रों के वरिष्ठ व नए पत्रकार उपस्थित हुए। कार्यक्रम के दौरान पत्रकारिता के क्षेत्र में विशेष कार्य करने हेतु कई पत्रकारों को सम्मानित भी किया गया। इस कार्यक्रम में बिहार फोटो जर्नलिस्ट क्लब एवं पूर्वी बिहार प्रेस क्लब bhagalpur की दर्जनों अधिकारी व कार्यकर्ता मौजूद थे। कार्यक्रम में फोटो जर्नलिस्ट शशिशंकर, शिक्षाविद Rajivkant Mishra, law and order D S P Kumar Gaurav, पत्रकार राजीव सिद्धार्थ, पुष्पमित्र, भवानंद कुमार, राजेश अनुज, शिवलोचन, दिलीप कुमार के अलावे कई पत्रकार व फोटो जर्नलिस्ट मौजूद थे। लोगों ने मकर संक्रांति के उपलक्ष्य पर इस कार्यक्रम में खिचड़ी भोज का भी आनंद लिया।
ये तो सबसे पहले उन्होंने बड़े भाई ने बताया, तो मैं उस चीज़ को सोचा कि आप सबके सामने रखूं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आज हम पत्रकार हैं और आज जो सबसे बड़े पत्रकार, सबसे पहले पत्रकार और उनको एडिटर, सबसे पहला एडिटर जिनको कहा जाता है, उनको भी हम लोग याद करते हैं। उनका नाम है नारद मुनि। सबसे पहले पत्रकार उनको माना गया। श्री कृष्ण ने दसवें अध्याय में छब्बीसवें श्लोक में उन्होंने बोला कि मैं देवर्षि में मैं नारद हूं। और विष्णु जी ने जो भी लीला रची, ये पत्रकारिता से जुड़ा हुआ है कि पत्रकारिता भी है वो एक लीला है। लीला का मतलब एक डिस्कोर्स है। हर एक न्यूज़पेपर का एक डिस्कोर्स होता है, एक लीला होता है। तो उसी तरीके से सारी लीलाएं जो विष्णु विष्णु जी ने रची वो नारद के बिना नहीं रची। वो एक बहुत बड़े एक निमित्त मात्र थे, एक मीडियम थे कि उन्होंने सा, सारे लीलाएं रची। तो एक मैं उनको याद करना चाहता हूं आप सबके समक्ष। उसके साथ साथ एक और नाम मैं आप सबके समक्ष रखना चाहता हूं, जो जिनसे मैं एक बार मुकातिफ हुआ, मुझे मौका मिला। मैं दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में था और द हिंदू हम बहुत पढ़ते थे जे एन यू में। पी साईनाथ गरीबी के ऊपर, भुखमरी के ऊपर, ड्राउट के ऊपर, जो सूखा पड़ता था, जो आंध्र प्रदेश ये सबका इलाका था। पी साईनाथ हम बहुत ज़्यादा उनके बारे में पढ़ते थे। सुहासिनी हैदर जो कि स्वामी जी की आ, बेटी हैं, उनका हम लोग आर्टिकल फॉरेन पॉलिसी में पढ़ते थे, बहुत अच्छा लगता था, बहुत सिंपल लैंग्वेज में वो लिखती थी। लेकिन उसके ऊपर जो एन राम जो थे, जो एडिटर थे, हम लोग बहुत मेस्मराइज्ड उनसे उन, उनसे रहते थे कि कैसे हम उनसे मिल सकते हैं। तो एक बार मौका मिला दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में हम लोग गए, जिनको एन राम को श्रीलंका का सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड मिला उनको, इतना।
हमारे बड़े भाई हैं जो आकाशवाणी से अभी भी निवृत्त हुए हैं, रिटायर।
आज हम लोग फिर एक बार यहाँ जुटे हैं मकर संक्रांति के उपलक्ष्य में।
विजय भैया, जिनकी भारी भरकम आवाज़, कई बार ऐसा बोलता बोलते थे कि हिल जाता था।
हम लोगों का खिचड़ी भोज है और सारे पत्रकार शहर के यहाँ उपस्थित हुए हैं, जिसमें फोटो जर्नलिस्ट, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के साथी और वरीय साथी, बहुत सारे वरीय साथी यहाँ पर हैं।
आप हैं, आपके सामने बोल रहे हैं, हिम्मत कर पा रहे हैं, क्षमा चाहते हैं कोई गलती हो तो इसका पैसा नहीं। बस दीपक भैया उपाध्याय जी जो खड़गपुर नाच के हैं, तो बोलो अमिताभ बोले हमारे मनोज सिन्हा भैया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आप सम्मानित हैं इस समाज में, आप आपके शिष्य के द्वारा ये कार्यक्रम किया जाता है, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
और ख़ासकर आज पुष्यमित्र हैं इंडिया टुडे के पत्रकार नवीन निशांत हैं, दैनिक भास्कर के पत्रकार, पहले वो फोटोग्राफर थे। सब लोग जुटे हैं, सबका सम्मान है और खिचड़ी भोज है यहाँ पर। उद्देश्य उद्देश्य ये है कि हम पत्रकारों के पास बहुत कम समय रहता है जीवन में, और हम जब काम करते रहते हैं तो भटकते रहते हैं।
सुबोध को मैं फिर से इसलिए बोल रहा हूँ आप देखते रहते हैं। त्रिलोचन जी कहीं छिपे हुए हैं और कुछ कर रहे हैं, कुछ बेहतर ही कर रहे हैं।
तो एक छत के नीचे लाने का उद्देश्य है कि हम लोग एक जगह बैठे, कुछ बातें हों, उस पर कुछ विचार हो और फिर आगे के लिए हम पत्रकारों के लिए कुछ नया प्लान बनाएं और उसके साथ काम करें।
और जितनी हमारे यहाँ पे आए हुए हमारे सदस्यगण हैं, उन सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। राजेंद्र दुबे जी, इस बीच गौरव।
बाईस जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर देश के कोने कोने में भक्तिमय माहौल हो गया है। इसी बाबत भागलपुर के वार्ड नंबर पचास में आज भव्य शोभा यात्रा निकाली गई, जिसमें श्री राम के स्वरूपों का दर्शन कराया गया। इस शोभा यात्रा में सैकड़ों की संख्या में लोग मौजूद थे। शोभा यात्रा के दौरान वार्ड नंबर पचास के पार्षद पंकज गुप्ता, भाजपा की मीडिया पैनलिस्ट डॉक्टर प्रीति शेखर, महापौर डॉक्टर वसुंधरा लाल के अलावा शहर के दर्जनों गणमान्य लोग मौजूद थे।
इस बार तो पाँच सौ सालों के बाद भगवान राम अपने घर में पधार रहे हैं। इस बार उससे भी बढ़ चढ़कर हर्ष की बात है। इसलिए आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग बाईस जनवरी को।
बाईस जनवरी को अपने घरों पर दीपोत्सव अवश्य मनाएं। पाँच सौ वर्षों के संघर्ष के बाद, सहस्त्र बलिदानों के बाद ये शुभ घड़ी आई है। सभी सनातन धर्मावलंबियों से आग्रह है, बाईस जनवरी को दीपोत्सव अवश्य मनाएं। हमारे राम आ रहे हैं।
इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के द्वारा लहरी टोला स्थित दल्लू बाबू धर्मशाला में कंबल का वितरण जरूरतमंदों के बीच किया गया। साथ ही उन्हें भोजन भी कराया गया। इस मौके पर समारोह की अध्यक्षता समिति के सभापति अशोक कुमार जीवाजिका ने की और समारोह में मुख्य अतिथि जिला दंडाधिकारी महेश्वर प्रसाद सिंह थे। समिति के सदस्यों ने इस मौके पर निर्णय लिया कि भविष्य में रेड क्रॉस सोसाइटी के अंतर्गत एक पैथोलॉजी खोलने की योजना है, जिसमें कि bhagalpur के लोगों को सस्ती कीमत पर पैथोलॉजिकल जाँच की सुविधा मिल सके। पैथोलॉजी खोलने की योजना को कार्यान्वित करने के लिए सदस्यों के निर्णयानुसार डॉक्टर अजय कुमार सिंह एवं घनश्याम दास कोटरीवाल को जांच घर खोलने की प्रक्रिया आगे बढ़ाने के लिए नामित किया गया और इसके लिए जो भी समुचित निर्णय हो उस पर आम सहमति से आगे का कार्य बढ़ाए जाने का निर्णय लिया गया।
रेड क्रॉस सोसाइटी अभी यहाँ जीवंत हो रही है। बरसों से रेड क्रॉस सोसाइटी मृत प्राय था और यहाँ बहुत तरह का गड़बड़ी था उसमें। अभी सरकार के द्वारा डी एम साहब के निर्देशन में, उनकी उपस्थिति में और चुनाव हुआ है और हम लोगों की सशक्त टीम इसमें आई है और जहाँ भी गड़बड़ी है उसको हम लोग दुरुस्त कर रहे हैं। यह पहला मौका है जो कंबल वितरण हो रहा है। अभी कई काम ऐसे होंगे जो रेड क्रॉस सोसाइटी में यहाँ का पहले कभी नहीं हुआ। मसलन हम लोग पैथोलॉजी भी स्टार्ट कर सकते हैं, हम लोग लगातार कैंप करेंगे, क्लिनिक भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो इस तरह की कई कार्य होंगे। आज कंबल वितरण का यह पहला मौका है। मकर संक्रांति के अवसर अवसर पर देशवासियों को, सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ नए सत्र के लिए हम लोग आपसे आशीष मांग रहे हैं कि हम लोग अपने कार्य में, अपने उद्देश्य में लोगों की सेवा के लिए सक्षम हो सकें।
देखिए, ये हमें तीन साल तो चलानी ही है और जैसा मैं तो पहली बार इसका सदस्य रेड क्रॉस सोसाइटी का नाइनटीन सिक्स से हूँ, लेकिन इसको इन्होंने पर्दे के भीतर रखा था, कभी आज तक किसी मीटिंग में नहीं बुलाया गया था, न सूचना दी जाती थी। अभी जब हम लोग इसमें प्रवेश किए हैं तो हमने देखा है कि इतनी अच्छी अंतर्राष्ट्रीय संस्था होकर करके भी पता लगा है कि ट्राईसाइकिल्स वगैरह सड़ रही हैं, कंबलें इधर उधर बटी हैं। आज तो हमने ओपन समझा बांटा है और हम आश्वासन देते हैं शहर के लोगों को, रेड क्रॉस सोसाइटी जिस प्रकार भारत में और अन्य राज्यों में काम कर रही है, bhagalpur में भी, और गरीबों को हो या ज़रूरतमंद लोगों को, चाहे खून की समस्या हो, जाड़े की समस्या हो या सामान हो, खाद्य पदार्थ हो, हम उसको उन लोगों को उपलब्ध कराएंगे और पूरी निस्वार्थ भाव से सारा काम करेंगे, जिसमें हमारा जो है। मैं कुंज बिहारी झुंझुनवाला, कोषाध्यक्ष।
आज कंबल एक सौ पचहत्तर कंबल आई हुई है, लगभग एक सौ तीस आदमी कंबल ले जा चुके हैं। कुछ आदमी उपस्थित नहीं हो पाए हैं तो उनके घर पर जाकर देना होगा और कुछ अभी यहाँ बैठे हुए हैं, सब मिलाकर डेढ़ सौ आज बढ़। यह कंबल हमें इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी की स्टेट ब्रांच, मतलब पटना में जिसकी ऑफिस है, उसकी मुख्य शाखा से गरीब आपदाग्रस्त पीड़ित मानवता के सेवार्थ प्रदान की गई है और जिसे हम लोग घर घर जाकर कूपन के द्वारा बांट रहे हैं और जो कूपन वाले हैं उन्हीं को कंबल दे रहे हैं, साथ में भोजन भी दे रहे हैं ताकि उन्हें मानसिक शांति भी मिले, शारीरिक शांति भी मिले और पेट की व्यथा और भूख भी शांत हो सके।
bhagalpur कांग्रेस भवन में जिला कांग्रेस कमेटी द्वारा मकर संक्रांति कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें कांग्रेस के दर्जनों पदाधिकारी एवं कार्यकर्ता मौजूद थे। मकर संक्रांति कार्यक्रम के तहत होने वाले इस कार्यक्रम में लोगों को एकजुट होने का संदेश देने के लिए यह कार्यक्रम किया गया था।
मकर संक्रांति के जो है उपलक्ष्य में जिला कांग्रेस कमेटी ने आज दही चूड़ा तिलकुट तिलवा का आयोजन रखा था और आज का पर्व जो है वो बड़ा महत्वपूर्ण है, इसलिए कि आज का जो वातावरण है, जिस वातावरण में करवाई जो है घो करवापन जो है घोला जा रहा है, उसके लिए मकर संक्रांति जो है मिठास का पर्व जो है वो बड़ा ही जो है शुभ पर्व है कि जो करवा करवा बोलते हैं उनका करवाहट रुक जाए और जो है चीनी दही खा के, तिलवा खा के, तिलकुट खा के मीठा मीठा बोले, शुभ शुभ बोले। और दूसरी चीज़ यह है कि ये गर्मी का भी जो है प्रतीक है, क्योंकि मकर मकर रेखा जो है वो आती है और उसके बाद जो है मौसम बदलता है, तो चूँकि जो है बड़ा ठंडापन भी जो है नज़र आ रहा है, तो दही खाने के बाद, तिलकुट खाने के बाद गर्माहट भी आता है। तो तो हम लोग का जो आयोजन इसी में है कि आप जो है शुभ बोलें, मीठा बोलें और गर्मी भी अपने बांधे रहें और देश के लिए ऐसे ही काम करते रहें।